दोस्तों, आमिर खान ने bollywood के दर्शकों को एक से एक सुपरहिट फिल्में दी है, जिनमें दंगल, थ्री इडियट्स, लगान, धूम थ्री, पीके जैसी फिल्मों को हिंदी सिनेमा के दर्शकों ने खूब पसंद किया, जो इन फिल्मों की कमाई देखकर ही पता लगता है। लेकिन आज जिस तरीके से aamir khan की फिल्म lal singh chaddha का विरोध हो रहा है, उस तरीके से इससे पहले bollywood में ऐसा विरोध कभी नहीं देखा गया। विरोध की वजह जो भी रही हो, लेकिन यह सच है कि कई जगह aamir khan की फिल्म lal singh chaddha के शो रद्द कर दिए गए। ऐसे में क्या aamir khan की यह फिल्म flop हो जाएगी? क्या वास्तव में दर्शक सिनेमा हॉल तक नहीं जा रहे हैं? क्या aamir khan अपनी और फिल्मों की तरह चाइना की कमाई से नुकसान की भरपाई कर लेंगे?
इस फिल्म की
यही सब कुछ बताने जा रहे हैं इस वीडियो में।
इस वीडियो में दी गई सभी जानकारी इंटरनेट आधारित जानकारी है, जिसका 100% सही होने का हम दावा नहीं करते हैं।
दोस्तों, 11 अगस्त का दिन आमिर खान के फिल्मी कैरियर का सबसे बुरा दिन रहा, क्योंकि इस दिन उनकी बहुप्रतीक्षित फिल्म lal singh chaddha रिलीज हुई। एक से एक हिट फिल्में देने वाले आमिर खान ने कभी नहीं सोचा होगा कि उनकी फिल्म lal singh chaddha को इस कदर विरोध का सामना करना पड़ेगा। लगभग 180 करोड़ के बजट में बनी इस फिल्म से उन्हें काफी उम्मीदें थी। Hashtag boycott lal singh chaddha Twitter पर ट्रेंड कर रहा है और इसका असर भी देखा जा रहा है। खबरों की माने तो पिछले दो दिनों में फिल्म की कमाई लगभग 16 करोड़ रुपए बताई जा रही है। कई जगह थिएटर खाली पड़े हैं। फिल्म का boycott करने वाले लोग विरोध का मुख्य कारण आमिर खान द्वारा फिल्म में एक सिख को पागल के रूप में दिखाया जाना, सैनिक के रूप में फिजिकली तर्कसंगत नहीं लगना। इसके अलावा boycott करने वाले आमिर खान से इसलिए भी नाराज हैं कि उन्होंने अपनी फिल्मों में हिंदू देवी देवताओं का मजाक उड़ाया। ऐसे में क्या फिल्म lal singh chaddha अपने बजट को पूरा कर पाएगी, यह एक बड़ा सवाल है। उधर उनके फैंस और फिल्म को देखने वाले इस बात से इनकार कर रहे हैं कि फिल्म में ऐसा कुछ नहीं है जिसकी वजह से इसका विरोध किया जाए। उनका मानना है कि ओ माई गॉड में परेश रावल द्वारा भी हिंदू देवी देवताओं पर इस तरह के सीन्स पर काम किया है। उनका कहना है कि इन्हें फिल्मों में देवी देवताओं का अपमान करने की नीयत से नहीं, बल्कि मनोरंजन की दृष्टि से दिखाया गया है। बहरहाल फिल्म देखने वाले और न देखने वाले अपनी अपनी राय के लिए स्वतंत्र हैं। आप यदि फिल्म के पक्ष में या विरोध में अपनी राय देना चाहते हैं तो कमेंट करें। फिलहाल बात करते हैं, यदि आमिर खान की फिल्म भारत में अच्छा कलेक्शन नहीं कर पाती है तो क्या आमिर खान चाइना की कमाई से इस नुकसान की भरपाई कर पाएंगे? क्योंकि आमिर खान की फिल्मों को चाइना के दर्शक भी खूब पसंद करते हैं। आंकड़े बताते हैं कि आमिर खान की फिल्में भारत से ज्यादा कमाई चाइना में करती है।
आमिर खान की Dangal, secret superstar, PK, Dhoom three, three idiots जैसी फिल्मों ने चाइना में भी भारत के बराबर की कमाई की है। लेकिन अभी हाल ही में रिलीज हुई lal singh chaddha की चाइना की कमाई के बारे में कोई खबर नहीं मिल पाई है। क्या चाइना में भी इस फिल्म का boycott किया जाएगा? जैसे ही इसकी कोई खबर मिलती है हम आपको जरूर बताएंगे। lal singh chaddha की यदि 3 दिनों की कमाई की बात की जाए, पहले दिन 11 अगस्त को फिल्म ने कमाए थे 12 करोड़, दूसरे दिन 12 अगस्त को कमाए फिल्म ने लगभग 7 करोड़ रुपए और तीसरे दिन 9.5 करोड़ की कमाई कर फिल्म लगभग 28 से 29 करोड़ के बीच भारत से कमाई कर पाई है, जो फिल्म के बजट को देखते हुए बहुत ही कम है।
यदि हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें। यदि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन को प्रेस कर ऑल पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।